बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। क्लास प्ले ग्रुप उन्वान हरफ डाल की पढ़ाई, सफ़ा नंबर सत्ताईस और अट्ठाईस, वीडियो नंबर चौदह। सबसे पहले स्टूडेंट्स अपनी किताब हरफ कहानी इब्तदाई तस्वीरी कायदा खोलें। आज दिन है सोमवार और तारीख़ है 28 सितंबर 2020, जमात का काम। सबसे पहले टीचर हमारे साबका हरूफ की दोहराई करवाएंगी। अलिफ़, अलिफ़ अनार, अलिफ़ अंगूर, अलिफ़ अमरूद, अलिफ़ अहमद। बे, बे के नीचे एक कैंडी होती है। बे बतख, बे बादल, बे बारिश, बे बिल्ली। पे, पे के नीचे तीन कैंडियाँ होती हैं। पे पौधा, पे पत्ता, पे पानी। ते, ते के ऊपर दो कैंडियाँ होती हैं। ते तालाब, ते तितली, ते ताली। टे, टे के ऊपर एक कैप होती है। टे टमाटर, टे ट्रक, टे टोकरी। से, से के ऊपर तीन कैंडियाँ होती हैं। से समर, से समन, से साकिब। जीम, जीम की बैली में एक कैंडी होती है। जीम जूते, जीम जुराबें, जीम जादूगर। चे, चे की बैली में तीन कैंडियाँ होती हैं। चे चम्मच, चे चाबी, चे चांद। हे, हे की बैली में भी कोई कैंडी नहीं होती और ना ही हे के ऊपर कोई कैंडी होती है। हे हामिद, हे हलवाई, हे हलवा।
खे। खे के ऊपर एक कैंडी होती है। खे खरगोश, खे खुबानी, खे खरबूजा। दाल। दाल दरख्त, दाल दीवार, दाल दूध। आज स्टूडेंट्स हमने जिस हरफ की पढ़ाई करनी है वो हरफ है डाल। जिसके ऊपर कुछ भी नहीं बना होता वो अकेली होती है दाल, और जिसके ऊपर एक कैप बनी होती है वो होता है हरफ डाल। इसके ऊपर अब वो खाली थी तो वो दाल था, अब इसके ऊपर एक कैप लगा दी तो ये हरफ डाल बन गया। ये हरफ डाल है। डाल डिब्बा, डाल डोल, डाल डॉक्टर। अब टीचर आपको हरफ डाल से बनने वाली एक कहानी सुनाएंगी। एक दिन दानिश डाल से डोल में बिल्ली के लिए दूध लाया। दानिश के पाँव पर डाल से डिब्बा गिरा और इसे चोट लग गई। दानिश की अम्मी उसे डाल से डॉक्टर के पास लेके गईं। ये था हमारा क्लास का काम बच्चों जो मुकम्मल हुआ। अब ये घर का काम है, सफ़ा नंबर 25 और 26। सबसे पहले स्टूडेंट्स मेरी उर्दू की नोटबुक ओपन करें। हमने करना क्या है, हर खाने में एक जैसे हरूफ के गिर्द दायरा लगाना है हमने। जैसे ये उन्होंने बुक में ख़ुद से दिया हुआ है ना, पे और पे एक जैसे हैं तो उन्होंने सर्कल किया हुआ है। इसी तरह हमने ये जो पूरे पेज पे दिए गए हैं तो हम भी देखेंगे एक जैसे हरूफ जो भी हुए उनको हमने क्या करना है, दायरा लगाना है। सबसे पहले क्या दिया गया है हमें, हरफ पे दिया गया है और इसके नीचे कितनी कैंडियाँ होती हैं, तीन कैंडियाँ होती हैं। हमने इस पूरी लाइन में देखना है हरफ पे कहाँ है जिसके नीचे तीन कैंडियाँ होंगी तो उसको हमने सर्कल करना है। अब टीचर देखेंगी ये हब ये भी हरफ पे नहीं है, ये भी हरफ पे नहीं है क्योंकि इसके नीचे तीन कैंडियाँ नहीं हैं। ये हरफ पे है क्योंकि इसके नीचे कितनी कैंडियाँ हैं, तीन कैंडियाँ हैं। तो इसको हमने क्या किया, टीचर ने सर्कल कर दिया। आगे नीचे है हरफ से।
अब टीचर ने इसी लाइन में आगे देखना है कि हरफ से कहाँ पे है, जिसके ऊपर कितनी कैंडियाँ होंगी? तीन कैंडियाँ होंगी। ये हरफ से नहीं है क्योंकि इसके ऊपर दो कैंडियाँ हैं। ये भी हरफ से नहीं है, ये भी हरफ से नहीं है, ये हरफ से है, इसके ऊपर कितनी कैंडियाँ हैं? तीन कैंडियाँ हैं। टीचर ने इस हरफ को भी सर्कल कर दिया और इस हरफ को भी सर्कल कर दिया। आगे नीचे देखें चे, इसकी बैली में कितनी कैंडियाँ हैं? तीन कैंडियाँ हैं। अब आगे देखें जहाँ पर हरफ चे होगा जिसकी बैली में कितनी कैंडियाँ होनी चाहिए? तीन कैंडियाँ होनी चाहिए, तो उसको टीचर दायरा लगाएंगी। ये हरफ चे है क्योंकि इसकी बैली में तीन कैंडियाँ हैं। आगे नीचे है जीम, टीचर ने जीम को सर्कल किया हुआ है, उसकी बैली में एक कैंडी है। अब टीचर आगे देखेंगी ये हरफ खे है, ये हरफ चे है, ये हरफ जीम है क्योंकि इसकी वैली में कितनी है? एक कैंडी है। टीचर ने जीम को भी दायरा लगा दिया और इस वाले जीम को भी दायरा लगा दिया क्योंकि ये दोनों एक जैसे हैं। आगे नीचे है हरफ हरफ जीम, इसकी बैली में कितनी कैंडियाँ हैं? एक। इसी तरह टीचर आगे देखेंगी कहाँ पे हरफ जीम है, ये लास्ट पे हरफ जीम है, इसकी बैली में कितनी कैंडियाँ हैं? एक। टीचर ने इस वाले जीम को भी दायरा लगा दिया और इस वाले जीम को भी दायरा लगा दिया क्योंकि ये एक जैसे थे। ठीक है स्टूडेंट्स, हरफ दाल पर पेंसिल फेरें और तस्वीर में रंग भरें। ये हरफ कौन सा है? दाल। इसको हमने क्या करना है? इस पर पेंसिल फेरना है और दाल से दरख्त में हमने कलर करने हैं। सबसे पहले टीचर क्या करेंगी? कलर करेंगी। कलर करने के लिए सबसे पहले क्या करना चाहिए? हमें आउटलाइन बनानी चाहिए। जैसे टीचर ने आउटलाइन बनाई हुई है, इसी तरह आप लोगों ने भी अपनी बुक पर आउटलाइन बनानी है। उसके बाद हमने इसके सेंटर में कौन सा कलर करना है? Green colour. दरख्त कौन से कलर का होता है? ग्रीन कलर का होता है, तो हमने भी दरख्त में ग्रीन कलर करना है। ठीक है, और इसका ये जो तना है ना, इसके अंदर हम कौन सा कलर करेंगे? ब्राउन। उसके बाद हमने क्या करना है? दाल को हमने टीचर ने एरो से स्टार्ट लिया है और दाल को टीचर ने ऊपर उसके ऊपर पेंसिल फेरा है, तो क्या बन गया? हरफ दाल बन गया। अब नीचे भी हमने क्या करना है? एरो से स्टार्ट करना है और डॉट्स के ऊपर ऊपर पेंसिल फेरते जाना है तो क्या हो जाएगा? हरफ दाल राइट हो जाएगा। इसी तरह आगे भी टीचर ने एरो से स्टार्ट किया है और हरफ दाल राइट किया है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी स्टूडेंट डॉट्स के बिल्कुल आप लोगों ने ऊपर ऊपर राइट करना है, जैसे टीचर ने डॉट्स के बिल्कुल ऊपर ऊपर राइट किया हुआ है। इस तरह आप लोगों ने भी आगे पूरे वाले पेज पे राइट करना है, पेंसिल फेरते जाना है डॉट्स के ऊपर तो हरफ दाल राइट हो जाएगा। Okay students, thank you.